यहाँ पे हम, मैं आपको जिस ट्रांसफॉर्मेशन के बारे में बताने वाला हूँ वो है shear transformation. Shear transformation, shear transformation क्या होती है? अगर आप गौर करें, ये हमारे पास है जी shear transformation. Shear, shear transformation क्या होती है? जो हमारे पास बिफोर एंड आफ्टर मैं बनाऊंगा, बिफोर वाला हमारे पास रेड में होगा, आफ्टर वाला ग्रीन में, ठीक है। सो ये हमारे पास आई हैट है, ये हमारे पास है जे हैट। अब होगा क्या, जो हमारा कोऑर्डिनेट प्लेन shear transformation से गुजरेगा ना, उसमें क्या होगा, उसमें आई हैट वहीं का वहीं रहेगा, इट डजेंट चेंज। ये जो आई हैट है ये वहीं का वहीं रहेगा, जो जे हैट है ना वो यहां पे आ जाएगा, यानी कि वो अपनी पॉइंट से हट के इस साइड पे आ जाएगा, विच इज जो वैल्यू उसकी है। अब मैं आपको दिखाता हूं, यहां पे जो वैल्यू थी हमारी बिफोर वाले में, इसको मैं रेड में लिखता हूं, हमारे पास जो ट्रांसफॉर्म बनता था वो था वन ज़ीरो और ज़ीरो वन, ठीक है। और जो shear transformation है इसके अंदर क्या बनेगा हमारे पास, ये बेसिकली क्या करता है, आपका जो आई और जे हैट है इसको कुछ इस तरीके से दिखाएगा, वन ज़ीरो एंड देन यहां पे आ जाएगा। अब क्या आएगा, वन एंड, हाँ जी क्या है, अगर आप गौर करें तो ये shear transformation ने इसको क्या किया, वन एंड ज़ीरो है ये, तो दूसरे वाला क्या हो गया, वन एंड वन, एग्जैक्टली सिर्फ एक चेंज आई है और इसको shear transformation कहते हैं। शीयर क्या होता है, अगर आप गौर करें, अगर मेरा वेक्टर इन दोनों के दरमियान में इस तरीके से आ रहा होता तो ये वेक्टर भी तो मेरा मूव करना था ना, तो ये बिल्कुल इस जगह पे आ जाना था। तो इस ट्रांसफॉर्मेशन से क्या होता है, चीज़ें सुकड़ जाती हैं, यानी कि इस तरह मुंह खुला हुआ है ना, अ, मगरमच्छ का, तो अगर वो बंद करता है तो ज़ाहिर बात है बीच में जो चीज़ होती है वो सुकड़ जाती है। इसकी मिसाल मैं ऐसे देता हूँ, जो जंग, अ, वो दरियाई शेर उसे बोलते हैं, मुझे उस जानवर का नाम नहीं पता, उसके मुंह में तरबूज डाला जाए ना तो अगर वो यूनिट वेक्टर है तो इस तरीके से वो हाथ मुंह खोल के बैठा होता है, ठीक है। वो जैसे उसके मुंह में वो जाता है तरबूज, वो एक साइड से उसका जबड़ा बंद होता है। हम जब खाना खाते हैं तो हमारा नीचे वाला जबड़ा बंद होता है, ऊपर वाला वहीं पे है। तो बेसिकली अगर मैं मुंह खोल के रखता हूँ लाइक दिस, अब मुझे पता है मैं क्या कर रहा हूँ, बट जस्ट लिसन, तो हंसे ना कोई भी। सो, अगर यार आप लोग हंस क्यों रहे हो, मैं नहीं करता, जाओ। नहीं ये क्या बात हुई, मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, आपके दांत नहीं कर रहे हैं। चलो बताता हूँ। अगर आप मुंह पूरा खोलते हैं और 90 का एंगल आपके अगर जबड़ों का बन जाता है, आई एम जस्ट सेइंग, बनाने ना बैठ जाएगा, मुंह फट जाएगा।
अगर आपका 90 का एंगल बनता है, ठीक है, सो इसका मतलब है कि आपके बेसिस वेक्टर इस तरीके से हैं, ठीक है। ये आपका अगर मुंह इस तरीके से खुला हुआ है ये, ठीक है, 90 का एंगल अगर बनता है, और जैसे ही आपका जो वाई है वो अगर इस तरीके से आधा मूव करे, यानी कि आपका मुंह आधा बंद हो जाए, इसका मतलब है बीच में जितनी भी चीज़ें हैं वो क्रच क्रच करके सुकड़ जाएंगी। सो shear का मतलब भी ये होता है कि आप उस एक एरिया को वहाँ पे ऐसे सुकड़ा देते हैं। So this is how you can have an understanding about shear transformation. अब होता क्या है, अगर आप गौर करें, ये हमारे पास एक ट्रांसफॉर्मेशन है और यहाँ पे जो हमारे पास एक वेक्टर था that value was two by two, ठीक है। अब हमने देखना है कि ट्रांसफॉर्मेशन के बाद इस वेक्टर की वैल्यू क्या हो गई है। तो हम क्या करेंगे, इसके साथ इसको टू बाई टू को वेक्टर matrix मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। वो कैसे करेंगे, ये जो हमारे पास है ये आपको पता है आई हैट है, ये हमारे पास जे हैट है, तो two into I hat plus two into J hat आ जाएगा। और अगर आप गौर करें टू इंटू आई हैट मेरे पास है one zero plus two into J hat है हमारे पास वन वन। तो अगर हम इसको गौर से देखें तो ये हमारे पास क्या वैल्यू देगा, टू ज़ीरो प्लस टू टू। तो अगर मैं इसको गौर से देखूं तो ये मेरे पास क्या वैल्यू दे रहा है, अगर आप गौर करें फोर एंड टू। तो अगर मैं यहाँ पे आपको वेक्टर का फाइनल ट्रांसफॉर्म वर्जन दिखाऊं, it should be four and two like here, क्योंकि वो पीछे मैंने उसको बड़ा बना दिया था, यहाँ पे मैंने छोटा बना दिया। सो एट द एंड ये जो वेक्टर है जब आप इसको नीचे शेयर करेंगे तो ये घूम के बड़ा होके इस साइड पे आ जाएगा। So this is how you can have an understanding कि किस तरीके से हमारे पास shear transformation जो है वो काम करती है, ठीक है। क्योंकि मैं हैंड ड्रॉन कर रहा हूँ इस वजह से कोई भी चीज़ यहाँ पे परफेक्ट नहीं बन रही, ऊपर से मेरे पास जो टैब है वो थोड़े मसले कर रही है। बट एट द एंड आप कोई भी चीज़ की ट्रांसफॉर्मेशन के बाद वेक्टर्स डिफाइन कर सकते हैं। इसका मतलब एक ये भी हुआ कि अगर मेरे पास ये चार क्वांटिटीज मुझे पता चल जाएं, ए और सी, बी और डी, ये पता चल जाएं, तो मैं किसी भी वेक्टर जिसके कोऑर्डिनेट हैं एक्स एंड वाई, इनकी ट्रांसफॉर्म्ड शक्ल जो है वो फाइंड आउट कर सकता हूं। ऐसे ही है, इसको करने के लिए आप सिंपली क्या करते हैं, ए एंड सी के साथ इसको मल्टीप्लाई किया, plus Y into B and D के साथ, अगर आप इसको इक्वेशन के अंदर लिखें तो ये आपके पास क्या बनाएगा एट द एंड, मैं बल्कि इसको ऊपर ही लिखता हूँ। अगर आप इसको एक इक्वेशन की फॉर्म में लिखते हैं कि आपके पास कोई भी एक ट्रांसफॉर्मेशन गिवन हो लाइक दिस, और आप किसी भी वेक्टर का ट्रांसफॉर्म्ड वर्जन देख सकते हैं, ठीक है। So now we can see कि ये मेरे पास क्या वैल्यू दे रहा है, ए एक्स, ठीक है, A x plus B Y, A x plus B Y, और ये मुझे क्या देगा, C x plus d y, C x plus d y. So वही चीज़ जो मैंने आपको पहले बताई है, and then you can have an idea कि आपके पास जो फाइनल एक वेक्टर आएगा वो ट्रांसफॉर्म्ड फॉर्म के अंदर कुछ इस तरीके से आपके पास शो हो जाएगा। And this is the theory behind matrices. यकीन माने अगर आपको matrix जो हैं वो समझ आ जाते हैं कि ये क्या है, ये बेसिकली ट्रांसफॉर्मेशंस हैं, ट्रांसफॉर्मेशन की अलजेब्रिक फॉर्म अगर आप देख लें, ज्योमेट्रिकली अगर देखें, तो आपको matrix को मल्टीप्लाई करने का भी पता चल जाएगा, डिवाइड करने का भी, और आगे इनको हल करने का भी। This is very easy to understand, लेकिन आपको इसमें थोड़ी सी मेहनत चाहिए, बड़ा फोकस के साथ आपको चलना पड़ता है, फिर आप इन चीज़ों को समझ पाते हैं। Matrix आपको क्लियर हो गए हैं, लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन आपको क्लियर हो गई, आपको ये पता चल गया कि हम अगर बेसिस वेक्टर्स उनको फाइंड आउट कर लें और उनके लैंडिंग पॉइंट फाइंड आउट कर लें ना, तो हम किसी भी वेक्टर का लैंडिंग पॉइंट फाइंड आउट कर सकते हैं। इसी वजह से बेस मैटर करती है, बुनियाद मैटर करती है। आपको अगर भिंडी खानी है ना तो आप भिंडी लेने डायरेक्ट चले जाते हैं, लेकिन अगर आप भिंडी को किसी और जगह पे खुद से उगाना चाहते हैं तो उसकी बेस से स्टार्ट करते हैं आप। ये नहीं होगा कि भिंडी लाएं और भिंडी आप पूरी की पूरी ठोक दें ज़मीन में कि चल भी उग, नहीं, आप उसकी बेस निकालते हैं। बेस क्या है? भिंडी का बीज, ठीक है। इसी तरीके से अगर आपने तरबूज खाना है तो पूरे का पूरा तरबूज नहीं आप नीचे ज़मीन में ग्रो करते, आप उसकी बेस को ग्रो करते हैं विच इज़ सीड। इसी तरीके से और भी काफ़ी एग्जाम्पल्स हैं कि आप कभी भी किसी एक स्केल से आगे जाते हैं। से फॉर एग्जांपल दुनिया के अंदर जो वेट्स पड़े हुए हैं वो एक ग्राम या एक किलोग्राम कहीं पे पड़ा हुआ है जिसके रेफरेंस से बाकी बने हैं, ठीक है। सो वो जो एक किलोग्राम है वो बेसिस हमारे पास है, या वन ग्राम जो है वो बेसिस है, उसके आगे एक्सटेंशंस बनी हुई हैं। इसी तरीके से वेक्टर्स पूरी दुनिया में हर यूनिट के साथ है। मैं मिसाल देता हूँ आपको, अगर आपको ये ना पता हो कि एक मीटर कितना है तो एक किलोमीटर का कैसे पता चल जाएगा? नहीं ना पता चलेगा, because one kilometre is actually an extension of thousand scalar multiplication of one metre, thousand multiplied by one metre. इसी तरीके से वन ग्राम को अगर थाउजेंड स्केल कर दें ना ऊपर को, यानी कि स्केलर नंबर थाउजेंड के साथ मल्टीप्लाई कर दें वन ग्राम को, तो वो एक किलोग्राम यानी कि हज़ार ग्राम बनता है। तो दुनिया के अंदर इतनी एग्जाम्पल्स मौजूद हैं linear algebra की कि आप, आपकी सोच दंग रह जाएगी। अब आपके माइंड में कौन से एग्जाम्पल्स हैं, please write down in the comments. और अगर इसको लाइक नहीं किया ना तो प्लीज़ अभी कर दें, नहीं करना आगे थोड़ी मर्जी।